Hello and welcome my dear soul family. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग होने वाली है थोड़ी सी डिफरेंट, क्योंकि आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं कि आपके पर्सन का क्या मकसद था आपसे रिश्ता बनाने का। शुरू करेंगे आज की रीडिंग और जानने की कोशिश करेंगे आपके पर्सन की इंटेंशन क्या है आपको लेके, क्या चल रहा है उनके दिमाग में जिसके बारे में हम नहीं जानते हैं। ये सारी चीज़ जो देखेंगे और उनकी करंट फीलिंग्स और नेक्स्ट एक्शन भी देखने की कोशिश करेंगे। शुरू करते हैं आज की रीडिंग लेके एंजल्स का नाम। सबसे पहले अपने पर्सन का नाम लेते रहिए। आपसे रिश्ता बनाने के पीछे आपके पर्सन का क्या मकसद था? द मून कार्ड, पहले ही कार्ड में हमें जवाब मिलने शुरू हो गए हैं। द स्टार कार्ड, यहाँ पे कार्ड आ गया है द एम्परर, फिर कार्ड आ गया है द टावर, एक कार्ड और लेंगे जस्टिस। ठीक है, यहाँ पे मून की एनर्जी आ गई है। इसका मतलब ये है कि मुझे ऐसा लगता है आपके जो पर्सन हैं, जब इन्होंने पहले कभी आपको देखा होगा ना, तब जिस टाइप के पर्सन थे ना ये, और आपके साथ रिलेशनशिप में आने के बाद इस पर्सन में ज़मीन और आसमान का फ़र्क दिख रहा है। ऐसा लगता है जिस समय आप दोनों पहली बार मिले या फिर जिस समय उन्होंने आपको पहली बार देखा होगा ना, उस समय सिचुएशन कुछ और थी। ये पर्सन जो है एक तरीके से बहुत ज़्यादा मनमौजी, अपने ही मन की करने वाले, इनके लिए सही गलत कुछ भी नहीं है। जो इनके मन में आए, जो ये करते हैं उनके लिए सही है और इनके लिए गलत तो कुछ है ही नहीं। जो जिसमें खुशी मिले वो चीज़ कर ली तो वो चीज़ सही है, बस अपनी शर्तों पे ज़िंदगी जीनी है। ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा ओपन माइंडेड, बहुत ज़्यादा फ्लर्टेशियस, ये कभी भी किसी एक से बात नहीं करते थे। ये बहुत लोगों से बात किया करते थे एक साथ, और इनका ये था कि सबसे बना के रखनी है, कभी किसी के साथ कुछ, कभी के साथ कुछ, मतलब ये किसी एक एक के साथ रहने में जो है विश्वास नहीं करते हैं। ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन जिस समय आपसे मिले थे तब वो बहुत लोगों से बातें करते थे, बहुत लोगों से चैट करते थे, इनको इंटरेक्शन करना पसंद था, इनको दूसरों से नए नए लोगों के साथ दोस्ती करना बहुत ज़्यादा पसंद था, और ये ना किसी से भी बहुत जल्दी अट्रैक्ट हो जाते थे। जो बाहरी सुंदरता है ना, कोई अगर अच्छा दिख रहा है, कोई बहुत अट्रैक्टिव है या कोई किसी के पीछे बहुत लोग पड़े हैं, तो ये भी उस भीड़ में चल देते थे, फ़ैन फॉलोइंग। ठीक है, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसा हुआ, प्यार की घंटी जब बजी दिल में, तब मैं देख रही हूँ इनको भी खुद को भी एहसास नहीं हुआ कि इनको कभी प्यार हो जाएगा। और जब इनको पता चला कि इनको आपसे प्यार हो गया, तब तो क्या ही कहने, बात ही कुछ और है। द मून का कार्ड यहाँ पे आ गया, जिससे हमें ये पता चलता है कि जो आपकी पर्सन है ना, जब ये आपके साथ प्यार में पड़ गए, जब ये आपके साथ रिश्ते में आए ना, इनकी कोई भी गलत या गंदी इंटेंशंस नहीं दिख रही। इनका प्यार आपके लिए बहुत ही ज़्यादा प्योर, पायस्ड और ऐसा था कि जिसे बोल सकते हो आप शिद्दत वाला प्यार। ऐसा प्यार जो जन्मों जन्मों तक किसी के लिए बदले ना। देखिए, प्यार करना और एक होना और साथ रहना, ये सब अलग-अलग चीज़ें। आप प्यार कर सकते हैं, हो भी सकता है कि आप एक ना हो पाएँ, लेकिन वो प्यार हमेशा दिल में ज़िंदा रहता है। कुछ इस तरीके का प्यार है आप दोनों का। यहाँ पे है स्टार कार्ड। उनके मन में आपके लिए इतना ज़्यादा पैशन मुझे दिखाई दे रहा है। हो सकता है जब ये पर्सन आपसे मिले ना, तब ये ज़्यादा आपको कुछ बोलते नहीं थे, लेकिन जो इनके एक्शन में आपको बहुत कुछ दिखता था। ऐसा लगता था कि अगर आप किसी से बात कर रहे हैं तो इनको बहुत बुरा लगता था, इनका मुंह बन जाता था। दूसरा ये नज़र आ रहा है कि इनकी आंखों में प्यार दिखता था। ये चाहते थे कि आप उनके आसपास रहे, ये चाहते थे कि आप उनके पास बैठे, ये चाहते थे कि आप हमेशा उनसे बातें करते रहें। और आप दोनों की जब बात होनी शुरू होती थी, दिन क्या रात क्या, घड़ियाँ घड़ियों की जो सुइयाँ हैं वो कैसे चलती जा रही है, थम सी गई है, कुछ आप दोनों को होश नहीं होता था। जब आप दोनों बात किया करते थे ना, तो दिल में ऐसा लगता था एक स्पार्क सी जलती थी। देखिए, या तो दो चीज़ें होती है, या तो बहुत हलचल होगी, आपको बहुत गुदगुदी सी होगी। दूसरा ये होगा कि आप बिल्कुल शांति से, सुकून से बैठे हैं, ऐसा लग रहा है कुछ अलग सा नहीं हो रहा, चारों तरफ शांति है, लाइफ में कोई स्ट्रेस नहीं है, सब कुछ कितना सही हो गया, सब कुछ कितना अच्छा है। कुछ ऐसी ही फीलिंग्स जो है आपके पर्सन की थी आपके लिए। मुझे ऐसा लग रहा है कि जहाँ पे भी आप दोनों मिले थे, हो सकता है कोई कॉम्पिटिटिव माहौल हो, कोई जॉब हो, या आपस में आप पढ़ रहे हो जब आप जिस समय मिले थे, तो बहुत लोगों की नज़र आप पे थी, लेकिन आपके पर्सन के लिए ना आप एक ट्रॉफ़ी की तरह थे। ऐसा लगता है वो अच्छी तरीके से जानते थे आपका और उनका क्या कनेक्शन है, और इवेंचुअली वो आपको जीत लेना चाहते थे, वो आपको अपना बना लेना चाहते थे, मुझे ऐसा लगता है। और ये दूसरों पे भी पूरा पूरा नज़र रखते थे कि कौन कौन आपसे बात कर रहा है, कौन कौन आपके करीब आने की कोशिश कर रहा है। कहीं ना कहीं इनका ये भी हाथ था कि दूसरों को आपसे दूर रखते थे। इनके जो प्यार है ना आपके लिए, वो मैं एक्सप्रेस भी नहीं कर पा रही, मुझे बहुत हैवी फील हो रहा है कि सिर्फ मेरा हक है जिस पे, और किसी का भी नहीं है। सिर्फ मैं ही इस पर्सन को पूरी दुनिया से छुपा के रख लूँ। लेकिन एक चीज़ और है कि उसी दोस्ती में, उसी तकरार में ना आप दोनों की लड़ाई भी बहुत होती थी, बहुत होती थी। अब अगर जब आप देखते हैं, कभी-कभी सोचते हैं कि सच में हम दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया, मुझे लगता नहीं है। और पहल हमेशा उन्होंने ही की है। लेकिन जब जब आपकी बातें नहीं होती थी ना, तो ऐसा लगता था समय इतना इतना धीरे बीत रहा, इतना धीरे बीत रहा कि बस पूछो मत। आप ना उनके लिए लाखों में एक हो। जैसे वो पहले था ना उनका नेचर, बहुत लोगों से बात करना, ऑपोजिट जेंडर से बात करना, सबसे फ्लर्टिंग करना। बट तब क्या हुआ, उनकी नज़र में सिर्फ आप ही आप थे, आप ही उनको दिखते थे और आपके अलावा उनको कोई भी चेहरा पसंद नहीं आता था। लाखों लड़कियां लड़के आते जाते रहते थे, बट उन पर उसका ध्यान बिल्कुल भी नहीं जाता था। जब जब आप दोनों की बात नहीं होती थी तब तक ऐसा लगता था कि कुछ तो ऐसा गलत हो रहा है, ऐसा लग रहा है सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है, ऐसा लग रहा है कि कुछ भी आसपास सही नहीं लग रहा, ऐसा लग रहा है सब कुछ जो है ख़राब चल रहा है। तो ये हालत हो गई थी आप दोनों की जब आप दोनों शुरू शुरू में प्यार में पड़े थे। आपने अपने दिल को थामा, ठीक है, आपको भी समझ नहीं आ रहा था क्या कहना है, बट जब भी इन्होंने आपको इजहार किया होगा ना तो आपको बहुत ज़्यादा हैरानी हुई होगी, ऐसा कैसे हो गया, मुझे तो इस पर्सन से ऐसे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। और उन्होंने आपको अच्छा खासा टाइम भी दिया और आपने बहुत टाइम लिया है अपना जवाब देने में। तो इसीलिए कहीं ना कहीं इस बात का आपको बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं है कि अगर आज हम दोनों में बात नहीं हो रही है तो मैंने उस समय उनको पहली बार में हाँ क्यों बोला, क्योंकि आपने अच्छा खासा समय लिया था। यहाँ पे द टावर मोमेंट, यहाँ पे जस्टिस। मुझे ऐसे लगता है कि इतना सब कुछ होने के बाद भी आप दोनों के बीच में जो बातचीत अभी नहीं हो रही है उसका कारण भी कहीं ना कहीं आपके पर्सन है और कोई जो है तीसरी थर्ड पार्टी है। ऐसा लगता है आपके पर्सन किसी के बहकावे में इस कदर आ गए हैं कि उनकी आंखों पे एक तरीके से पट्टी बन गई है। उनका आपसे रिश्ते बनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ एक ही था, आपसे प्यार करना, आपको अपना बना लेना और हमेशा के लिए आपको जीवन साथी के रूप में पा लेना। लेकिन कहते हैं ना, समय का पहिया जब घूमता है, आगे कब क्या हो किसी को भी पता नहीं। जस्टिस का कार्ड यहाँ पे यह है कि मतलब कि आपका दिल टूटा है, आपने किसी का किसी का कुछ किया नहीं है, लेकिन आपका जो दिल तोड़ा गया है, बहुत बुरी तरीके से तोड़ा गया है। ऐसे तोड़ा गया है कि आपको न्याय ज़रूर मिलेगा। यहाँ पे जस्टिस का कार्ड आ गया है, इससे साफ हो जाता है कि जो दूरियां हैं, जो बातचीत बंद हुई है, वो सिर्फ और सिर्फ आपके पर्सन की तरफ से हुई है। ओके, ठीक है। द डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन, आपके बिना उनका जो हाल है वो बहुत ज़्यादा बेहाल है। द गार्डनर एक नई शुरुआत आपके साथ चाहते हैं, दोबारा से चीज़ों को शुरू करके अपनी ओ ओके।
इंटीमेसी का कार्ड आ गया है, रिजॉल्विंग कॉन्फ्लिक्ट। ठीक है, देख लीजिए किस तरीके से आपसे हुई हुई अनबन, आपसे हुई हुई मनमुटाव, ये सारा कुछ दूर करके ना ये आपके पास आना चाहते हैं, आपके करीब आना चाहते हैं, आपको महसूस करना चाहते हैं और हमेशा के लिए अपनी बाहों में कुछ इस तरीके से रख लेना चाहते हैं। देख लीजिए किस तरीके से ये परेशान से नज़र आ रहे हैं, किसी भी चीज़ में काम में मन ना लगना, हमेशा डिस्ट्रैक्टेड लेना, हमेशा डिप्रेशन में रहना, हर काम को आधे अधूरे मन से करना और हर चीज़ में मतलब ऐसा लगना कि हाँ ठीक है काम चलाओ चीज़। मन नहीं है उनका, दिल नहीं लगता आपके बिना। जब से आप गए हैं उनकी लाइफ से उनका सब कुछ ऐसा लग गया है कि बस किसी ने रोशनी सी छीन ली हो। गार्डनर ये इस समय पूरी तरीके से तैयार कर रहे हैं अपने आप को दोबारा से आप दोनों के रिश्ते को सींचने के लिए, दोबारा से एक दो, दोनों को एक दूसरा चांस देने के लिए। यहाँ पे है इंटीमेसी का कार्ड। सबसे पहले तो ये आपसे गिले शिकवे दूर करने की कोशिश करना चाहते हैं। जी हाँ, ये कोशिश ज़रूर करेंगे एक बार, क्योंकि ये आपको ऐसे ही जाने नहीं दे सकते, क्योंकि इनके लिए इतना आसान नहीं है। उस समय जो भी मजबूरी थी जिसने ऐसा करा दिया, लेकिन जितनी तकलीफ़ आपको हुई है उतनी ही तकलीफ़ उनको भी हुई है। लेकिन वही चीज़ है कि ये बिल्कुल भी एक्सप्रेसिव नहीं है, जिसकी वजह से बहुत सारी बातें ये छुपाते हैं और बहुत सारी चीज़ें बोल भी नहीं पाते। हमेशा के लिए ये आपको अपने आसपास ऐसे महसूस करना चाहते हैं जैसे कि आप सिर्फ और सिर्फ इन्हीं की प्रॉपर्टी हो और आप पर किसी का भी हक नहीं है। प्लीज़ जल्दी से जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस रीडिंग के बाद नई रीडिंग का लिंक दिया गया है, उसे मिस किसी भी हालत में मत करिएगा, वरना आप बहुत पछताएंगे। जल्दी से जाके इस रीडिंग के बाद वो रीडिंग देख लीजिए। ये वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करके और अपना एक्सपीरियंस शेयर करके ज़रूर जाइएगा। एक चीज़ और, आज जाने से पहले आपको करना ये है कि आपको चेक करना है कि आपने BELL ICON पर ऑल क्लिक किया है कि नहीं। क्या करना है? BELL ICON पर ऑल क्लिक करना है। आइए देख लेते हैं आपके पर्सन की तरफ से आपके लिए कुछ love messages. You keep little memories of things we have done. जो भी आपने साथ में मेमोरीज बताई है, हो सकता है कोई इंटीमेट मोमेंट हो, हो सकता है आपका कुछ प्राइवेट मोमेंट हो, उसको बहुत ज़्यादा याद करें, जैसे कि इस तरीके के कुछ मोमेंट्स। हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा वो क्रेव कर रहे हैं इस समय, इसी मोमेंट्स की बात हो रही है। We know we can work things out together. जैसे कि मैंने बोला, दूसरा चांस चाहते हैं, दोबारा से शुरुआत करना चाहते हैं और चाहते हैं कि इस बार वो बहुत अच्छी तरीके से रेडी है, वो अपने एफर्ट्स हंड्रेड परसेंट देंगे आपको पाने के लिए, कुछ भी करेंगे। You are my best friend and always will be. तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड हो और हमेशा रहोगे।
The sparkle in your eyes makes my day. जो आपकी आंखों की चमक है ना, जो उनको देखने से आती है, जो आप हमेशा उनको प्यार से ऐसे देखते हैं कि जैसे वो दुनिया की सबसे बेस्ट चीज़ हो, जैसे कि प्यार सिर्फ और सिर्फ आपके लिए वही है और कोई ना हो। तो उनको वो सारी चीज़ें याद आ रही हैं आपके बारे में और आपको याद करके बहुत ज़्यादा आपको इस बार मिलने की कोशिश ज़रूर करेंगे आपके पर्सन। जल्दी से जाके रीडिंग को देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए God bless you and love you all.